Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका Mayank. हम लोगों की यहां पर class 12 NCERT geography की किताब मानव भूगोल के मूल सिद्धांत चल रही है। आज आपका यहाँ पर अध्याय सातवां है। यहाँ पर हम लोग तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज के अध्याय में हम लोग तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप देखेंगे। ये दोनों ही क्रियाकलाप जो हैं सेवा क्षेत्र से संबंधित हैं। हम लोग अपने दैनिक जीवन में विभिन्न प्रकार की सेवाएं ग्रहण करते हैं। जैसे कि जब आप बीमार पड़ते हैं तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं। जब आपको कोई विधिक या कानूनी सहायता चाहिए होती है तो आप वकील के पास जाते हैं। जब आपको शिक्षा चाहिए होती है तो आप अध्यापक के पास जाते हैं। तो ये सभी पेशेवर लोग आपको सेवाएं प्रदान कर रहे हैं। तो सभी प्रकार की जो सेवाएं हैं ये विशिष्ट कलाएं होती हैं जो भुगतान के बदले प्राप्त होती हैं, यानी आप सेवाओं के बदले इन्हें पे करते हैं, भुगतान करते हैं। जैसे स्वास्थ्य है, शिक्षा है, वित्त, प्रशासन और मनोरंजन जो है ये सभी सेवाएं हैं। इन सेवाओं को अन्य सैद्धांतिक ज्ञान और क्रियात्मक प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है और अभ्यास जो है इन्हें पूर्ण व्यवसायिक बनाता है। देखिए ये सभी जो पेशेवर लोग हैं इन सब ने इस चीज़ की जो है डिग्री ली होती है। जैसे वकील की बात करें तो वकील भी अपनी वकालत पढ़ता है, पढ़ाई करता है, पढ़ाई के बाद डिग्री लेता है। शिक्षक को भी एक जो अर्हता है वो अर्हता अपनी रखनी पड़ती है। ऐसे ही डॉक्टर के पास भी एक डिग्री होती है, यानी उनके पास सैद्धांतिक ज्ञान होता है, फिर उन्होंने ट्रेनिंग भी ली होती है। इसके साथ साथ वो जो है अपनी प्रैक्टिस भी करते हैं। तो ऐसे करके करते करते वो अपने जो भी उनका पेशा है उसमें और ज़्यादा परिपक्व हो जाते हैं, तो पेशेवर व्यक्ति बन जाते हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि अभ्यास जो है ना पूर्ण व्यवसायिक बनाता है। जो आपके तृतीय क्रियाकलाप में वो सेवा सेक्टर से संबंधित हैं। देखिए किसी भी देश की अर्थव्यवस्था जब अपनी आरंभिक अवस्था में होती है तो उस अर्थव्यवस्था में अधिकांश जो लोग होते हैं वो प्राथमिक सेक्टर में कार्यरत होते हैं। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था जो आगे बढ़ती है फिर प्राथमिक से लोग द्वितीयक सेक्टर में जाते हैं, यानी कि सेकेंडरी सेक्टर में जाते हैं। और जैसे अर्थव्यवस्था जो परिपक्व अवस्था में पहुंच जाती है, विकसित अवस्था में पहुंच जाती है, तो वहां पर नियोजित कर्मचारियों की एक बड़ी संख्या तृतीयक क्रियाकलापों में यानी कि सेवा क्षेत्र में संलग्न होती है। तो यहाँ पर वही चीज लिखी हुई है कि एक विकसित अर्थव्यवस्था में बहुसंख्यक श्रमिक तृतीयक क्रियाकलापों में रोजगार पाते हैं और अपेक्षाकृत कम संख्या में द्वितीयक सेक्टर में कार्यरत होते हैं। देखिए तृतीयक जो क्रियाकलाप में इनमें उत्पादन और विनिमय ये दोनों ही चीजें शामिल हैं। उत्पादन की अगर बात करें तो यहाँ पर उत्पादन में कोई भौतिक वस्तुओं का उत्पादन नहीं होता है, बल्कि इसमें सेवाओं की उपलब्धता शामिल होती है, जिसे परोक्ष रूप से पारिश्रमिक और वेतन के रूप में मापा जाता है। विनिमय के अंतर्गत यहाँ पर व्यापार आ जाता है, परिवहन आ जाता है और संचार की सुविधाएं सम्मिलित होती हैं, जिनका उपयोग दूरी को निष्प्रभाव करने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर तृतीयक क्रियाकलापों में उत्पादन भी शामिल है और विनिमय भी शामिल है। तो उत्पादन में यहाँ पर कोई भौतिक उत्पादन नहीं है, बल्कि सेवाओं की उपलब्धता है, ये आपको ध्यान रखना है। सेवाएं, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सेवाओं में विशिष्टीकृत कुशलताएं होती हैं, अनुभव होता है और लोगों का ज्ञान होता है, लोगों का जो पढ़ाई होती है, इन सब पर ये सेवाएं निर्भर करती हैं।
देखिए यहाँ पर सेवा सेक्टर के बारे में बताया गया है। सेवा सेक्टर में कौन कौन से सेक्टर आ जाते हैं, तृतीय क्रियाकलाप भी आ जाते हैं, चतुर्थक आ जाते हैं और पंचम क्रियाकलाप आ जाते हैं। तृतीय क्रियाकलापों का वर्गीकरण किया गया है। तृतीय क्रियाकलाप में कौन कौन आते हैं, व्यापार और वाणिज्य आ जाएगा, परिवहन है, संचार सुविधाएं हैं, सेवाएं हैं। व्यापार और वाणिज्य को भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, थोक व्यापार और फुटकर व्यापार। थोक व्यापार का मतलब क्या होता है, होलसेल वाले, यानी बड़ी दुकानें जो कि अपने पास माल को स्टॉक स्टॉक करके रखते हैं, तो वो थोक व्यापारी कहलाते हैं। तो थोक व्यापार में आप देखेंगे नगरीय आपूर्ति घर आ जाते हैं, ग्रामीण मंडियां आ जाती हैं, ये थोक व्यापार में जाते हैं। फुटकर व्यापार में आपके नगरीय और ग्रामीण दोनों शामिल हैं। नगरी की बात करें तो नगरों में श्रृंखला भंडार यानी कि जो चैन स्टोर हैं, डाक ऑर्डर, डाक ऑर्डर का मतलब क्या है, डाकखाने के थ्रू बाई सेल पहले होती थी, अब तो नहीं होती है, डाकखाने के थ्रू पहले हुआ करता था, तो डाक ऑर्डर है, दूरभाष या इंटरनेट से कर सकते हैं। सुलभ बाजार केंद्र हैं जैसे कि मॉल वगैरह, ये सब आ जाते हैं। इसके अलावा लोक वितरण योजना, लोक वितरण योजना का मतलब है जो आपके राशन की दुकान है, सरकारी राशन की दुकान है, उनसे यहाँ पर इसका अभिप्राय है। ग्रामीण की बात करें तो ग्रामीण में आप लोग जानते हैं कई ग्रामीण क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर दैनिक बाजार नहीं लगते हैं, तो वहाँ पर कुछ समय के अंतराल के बाद साप्ताहिक या फिर पंद्रह दिन पर बाजार लगते हैं। तो आवधिक बाजार जिसको हाट कहा जाता है, तो आवधिक बाजार या हाट, फिर भंडार, फेरी वाले, फेरी वाले मतलब आपने देखा होगा रिक्शा या रेडी पर जो अपना सामान बेचते हैं फेरी वाले, इसमें भी यहाँ पर भी बताया गया लोक वितरण स्कीम, गांव में जो सरकारी राशन की दुकानें वो सब आ जाती हैं। परिवहन में आपके परिवहन के जो माध्यम बताए गए हैं, रेल जाल तंत्र है, सड़क जाल तंत्र है। जल की बात करें तो जल में दो प्रकार का आ जाता है, आंतरिक और महासागरीय परिवहन आ जाता है। वायु में आप लोग जानते हैं, वायु परिवहन की बात करें तो वायु परिवहन में आपके वायु में वायुयान वगैरह आ जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर संचार में बताया गया है, संचार में देखिए परिवहन के साधन हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं स्टार्टिंग में संचार के जो साधन थे वो परिवहन पर डिपेंड थे, क्योंकि पहले कोई तकनीकी प्रगति हुई नहीं थी, तो परिवहन के साथ ये संचार के साधन जुड़े हुए थे। लेकिन जैसे जैसे तकनीकी प्रगति होती गई है ये परिवहन के साधनों से मुक्त हो गए हैं। इसमें फिर दूरसंचार है, दूरसंचार में आपके दूरभाष आ जाता है। दूरभाष में आपके लैंडलाइन टेलीफोन जो कि आज के ज़माने में विलुप्त हो चुके हैं लगभग, बहुत ही कम लोग यूज करते हैं। मोबाइल मोबाइल ज़्यादा यूज होता है। इसके अलावा दृश्य श्रव्य आ जाता है, इसमें आपकी फिल्में, रेडियो, टीवी, मुद्रण मीडिया, मुद्रण मीडिया, प्रिंट मीडिया आ जाती है, समाचार पत्र, पत्रिकाएं। इसके अलावा इंटरनेट भी अब जुड़ गया है। सेवाओं की बात करें, सेवाओं में आपकी मौद्रिक या बैंकिंग सेवाएं जाती हैं, बीमा सेवा जाती है, अचल संपदा है, व्यक्तिगत और व्यावसायिक सेवाएं जाती हैं। व्यक्तिगत और व्यावसायिक सेवाओं में आपकी व्यक्तिगत सरकारी या गैर सरकारी संगठन आ जाते हैं। चतुर्थ क्रियाकलापों में बताया गया है, चतुर्थ क्रियाकलाप जो है ये या तो सूचना आधारित होते हैं या फिर इसमें अनुसंधान और विकास पर आधारित यानी रिसर्च और डेवलपमेंट पर आधारित क्रियाकलाप होते हैं। पंचम क्रियाकलाप में जो है विशेषज्ञ रखे गए हैं, यानी कोई विशेषज्ञ है, निर्णय करता है, वैज्ञानिक वगैरह हैं, परामर्शदाता हैं, नीति निर्धारक हैं, ये सब इसमें पंचम में आ जाते हैं। तो आपको चतुर्थ और पंचम जो क्रियाकलाप है इसमें आपको याद रखना है, क्योंकि अक्सर प्रश्न यहीं से पूछा जाता है कि चतुर्थ क्रियाकलाप में कौन कौन से लोग या कौन कौन से पेशेवर या गतिविधियां शामिल होती हैं। तो चतुर्थ क्रियाकलाप जो है सूचना आधारित होता है और इसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट इन अनुसंधान और विकास आधारित गतिविधियां इसमें की जाती हैं। पंचम में जो है वही लोग होते हैं जो कि नीति निर्धारक होते हैं, जैसे विशेषज्ञ हैं, निर्णयकर्ता हैं, परामर्शदाता हैं, ये सब आ जाते हैं। तो इनमें आपको डिफरेंस याद रखना है क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है।
अब देखिए यहाँ पर तृतीय क्रियाकलापों के प्रकार बताए गए हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि व्यापार, परिवहन, संचार और सेवाएं जो हैं ये कुछ तृतीय क्रियाकलाप हैं जिनकी यहाँ पर सेक्टर में चर्चा की गई है। सबसे पहले बात करते हैं व्यापार और वाणिज्य की। देखिए व्यापार और वाणिज्य की यहाँ पे कोई परिभाषा नहीं दी गई है, डिफाइन नहीं किया गया है। मैं आपको बता देता हूँ व्यापार और वाणिज्य में अंतर क्या होता है, दोनों में अंतर होता है। व्यापार का मतलब होता है कि हम क्रय या विक्रय कोई सेव, कोई मतलब वस्तु या सेवा का क्रय या विक्रय कर रहे हैं तो वो व्यापार कहलाएगा। वाणिज्य जो है एक बड़ा टर्म है। वाणिज्य में आपकी जो व्यापारिक गतिविधियां वो भी आ जाती हैं। देखिए वाणिज्य में आपका व्यापार तो आ, आ ही जाता है, इसके अलावा बहुत सारी गतिविधियां आ जाती हैं, जैसे कि बैंकिंग गतिविधियां हैं, परिवहन की गतिविधियां हैं, आपका जो लेखा जोखा है, जो भी आपके आर्थिक लेखा जोखा है वो सब इसमें शामिल हो जाता है। तो वाणिज्य एक वाइड टर्म है। और व्यापार में क्या, व्यापार में क्या केवल हम वस्तुओं को खरीदते और विक्रय करते हैं तो ये व्यापार है। वाणिज्य में आपकी सारी गतिविधियां यानी जो व्यापार में जो कुछ होता है वो सब वाणिज्य में आ जाता है। तो व्यापार और वाणिज्य में अंतर है, ये आपको याद रखना है। व्यापार वस्तुतः अन्यत्र उत्पादित मदों का क्रय और विक्रय है, जैसा कि यहाँ बताया गया। व्यापार में क्या करते हैं, अन्यत्र उत्पादित सामान है उनको क्रय या विक्रय करते हैं, जैसे कि फुटकर और थोक व्यापारी हैं। और वाणिज्य की सभी सेवाओं का विशेष उद्देश्य लाभ कमाना है। यहाँ पे बताया गया फुटकर और थोक व्यापार या फिर वाणिज्य की सभी सेवाएं, इनका विशेष उद्देश्य क्या है, लाभ कमाना। देखिए लाभ कोई भी बिजनेस सही, उस बिजनेस का उद्देश्य ही लाभ कमाना होता है। और ये जो काम है ये सारा काम कस्बों में या फिर नगरों में किया जाता है, जिन्हें व्यापारिक केंद्र कहा जाता है। व्यापारिक केंद्रों को जो है ग्रामीण और नगरीय विपणन केंद्रों में डिवाइड किया जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्रामीण विपणन केंद्र की, यानी रूरल मार्केटिंग सेंटर्स की। ग्रामीण विपणन केंद्र जो हैं ये निकटवर्ती बस्तियों का पोषण करते हैं और ये अर्ध नगरीय केंद्र होते हैं, क्योंकि यहाँ पर लगभग नगरों के समान ही कुछ कुछ फैसिलिटी उपलब्ध होती है, इसलिए अर्ध नगरीय केंद्र होते हैं। यहाँ पर व्यक्तिगत और व्यावसायिक सेवाएं सुविकसित नहीं होती हैं, क्योंकि ग्रामीण परिवेश में पेशेवर नहीं पाए जाते हैं। जैसे प्रोफेशनल लोग शहरों में पाए जाते हैं, उस तरह के प्रोफेशनल्स ग्रामीण परिवेश में नहीं पाए जाते हैं। इसी वजह से यहाँ पर व्यक्तिगत और व्यावसायिक जो सेवाएं हैं वो सुविकसित नहीं होती हैं। यहाँ के जो बाजार होते हैं, यहाँ के बाजार स्थानीय संग्रहण और वितरण केंद्र होते हैं, यानी यहाँ पर जो स्थानीय वस्तुएं उनका संग्रह करते हैं और उनको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, इस तरह के यहाँ के बाजार होते हैं। इनमें से अधिकांश केंद्रों में मंडियाँ, मंडी आपने जानते होंगे जहाँ से फल या सब्जियों की जो मंडी होती है उस तरह की मंडियाँ यानी कि थोक बाजार और फुटकर व्यापार क्षेत्र भी होते हैं। थोक बाजार का मतलब होता है कि जो दुकान स्टॉक करती है, यानी जो दुकान लार्ज स्केल पर सामान को स्टॉक करती है और जो फुटकर विक्रेता हैं उनको सामान डिस्ट्रीब्यूट करती है। फुटकर विक्रेता क्या करते हैं, सामान को आप तक पहुंचाते हैं, आप तक बेचते हैं। यहाँ पर दूसरे नंबर पर है नगरीय बाजार केंद्र। देखिए नगरीय बाजार केंद्रों में विनिर्मित पदार्थों के साथ साथ विशिष्टीकृत बाजार भी प्रस्तुत करते हैं, जैसे कि श्रम बाजार है, आवासन है, अर्धनिर्मित और निर्मित उत्पादों का बाजार है। जैसा कि आपने अभी पढ़ा था कि ग्रामीण परिवेश में जो व्यक्तिगत और व्यावसायिक सेवाएं वो सुविकसित नहीं है, जबकि शहरी क्षेत्रों में विनिर्मित पदार्थों के साथ साथ अन्य सभी प्रकार की सुविधाएं ये विकसित होती हैं। इनमें शैक्षिक संस्थाओं और व्यवसायिकों की सेवाएं जैसे कि अध्यापक, वकील, परामर्शदाता, चिकित्सक, ये सभी उपलब्ध होते हैं।
यहाँ पर फुटकर व्यापार और थोक व्यापार के बारे में बताया गया है। देखिए, फुटकर व्यापार वह व्यापारिक क्रियाकलाप हैं जो उपभोक्ताओं को यानी कंज्यूमर्स को वस्तुओं के प्रत्यक्ष विक्रय से संबंधित होते हैं, यानी कि ये उपभोक्ताओं की वस्तुओं को सीधा तौर पर बेचते हैं। जैसे कि फेरी वाले हैं, रेहड़ी वाले हैं, ट्रक, द्वार से द्वार, डाक आदेश पर, दूरभाष या स्वचालित बिक्री मशीनें, जैसे कि आपने देखा होगा ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीनें वगैरह होती हैं, जैसे कोका कोला वगैरह की मशीनें होती हैं, वाटर वगैरह की मशीनें होती हैं, पानी वगैरह ले सकते हैं। आपने एयरपोर्ट वगैरह पर देखा होगा कुछ कुछ अच्छे रेलवे स्टेशन है, वहाँ पर भी ऐसी मशीनें इंस्टॉल होती हैं जहाँ पर आप भुगतान करते हैं या टोकन डालते हैं तो आपको जो पेय पदार्थ की बोतल है वो मिल जाती है। या फिर इंटरनेट फुटकर बिक्री के भंडार रहित उदाहरण हैं। भंडार रहित का मतलब क्या है कि ये सब लोग क्या है, अपने पास सामान का भंडार नहीं करते हैं, बल्कि कम कम मात्रा में सामान अपने पास रखते हैं और उसको डायरेक्ट उपभोक्ताओं तक सेल करते हैं। सेकंड है थोक व्यापार। देखिए, थोक व्यापार का जैसा कि नाम से स्पष्ट है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इन लोगों के स्टोर होते हैं, यहाँ पर ये सामान को स्टोर करके रखते हैं। तो इसका गठन अनेक बिचौलिए सौदागरों और पूर्ति घरों द्वारा होता है, ना कि फुटकर भंडारों द्वारा। थोक विक्रेता जो है प्राय फुटकर भंडारों को उधार देते हैं, यानी ये लोग जो है फुटकर भंडार वालों को उधार देते हैं। और यहाँ तक कि जो फुटकर विक्रेता हैं ये अधिकतर थोक विक्रेता की पूंजी पर अपना कार्य संचालित करते हैं, क्योंकि थोक व्यापार वालों के पास ही बहुत बड़ी लार्ज स्केल की पूंजी होती है जो कि माल को स्टॉक कर पाएँ, जबकि फुटकर विक्रेता क्या है, थोड़ा थोड़ा सामान उठाते हैं और उसको उपभोक्ताओं तक सेल कर देते हैं। फिर से वो दोबारा जाते हैं थोक वालों के पास, वहाँ से सामान फिर से उठाते हैं और फिर से सेल करते हैं। तो ऐसे करके फुटकर वाले जिंदा रहते हैं, ऐसे करके फुटकर वालों का व्यापार चलता है। जबकि थोक वाले क्या है, उनके पास बड़ी पूंजी है, बड़ा स्पेस है, जगह है, तो वहाँ पर वो आराम से सामान को स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पर नोट के रूप में ग्रामीण क्षेत्रों में जो आवधिक बाजार हैं उनके बारे में बताया गया है। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं, जिन क्षेत्रों में नियमित बाजार नहीं होते हैं वहाँ पर विभिन्न कालिक अंतरालों पर स्थानीय आवधिक बाजार लगाए जाते हैं। ये बाजार जो है या तो सप्ताह के अंत में या फिर पंद्रह दिन पर ये पाक्षिक बाजार निश्चित तिथि दिन पर लगते हैं और एक स्थान से दूसरे स्थान पर लगते रहते हैं। यानी आपने देखा होगा हर गांव में एक दिन नियत होता है कि आज बुधवार को लगेगा, मंगलवार को लगेगा, ऐसे करके इनके दिन नियत होते हैं। यहाँ पर विभागीय भंडार और श्रृंखला भंडार के बारे में बताया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यानी डिपार्टमेंटल स्टोर और चेन स्टोर के बारे में बताया गया। देखिए, डिपार्टमेंटल स्टोर क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा कि आप किसी एक दुकान पे जाते हैं, किसी ग्रोसरी की दुकान पर जाते हैं, वहाँ पर आपको जो पंसारी वाला सामान है वो भी मिल जाता है, घरेलू उपयोग की जो वस्तुएं हैं उनका भी एक सेक्शन होता है वो भी मिल जाता है, ड्राई फ्रूट्स लेने हैं वो भी वहाँ पर मिल जाते हैं, फल वगैरह लेने हैं वो भी वहाँ पर मिल जाते हैं, लगभग हर प्रकार का सामान आपको मिल जाता है। तो विभागीय भंडार इसी तरह के स्टोर होते हैं जहाँ पर आपको अलग अलग सेक्शन देखने को मिलते हैं और अलग अलग सेक्शन में विभिन्न प्रकार का सामान आपको देखने को मिलता है। तो ऐसे जो दुकानें होती हैं उनको डिपार्टमेंटल स्टोर या विभागीय भंडार कहा जाता है। तो यहाँ पर वही चीज़ लिखी हुई है कि विभागीय भंडार वस्तुओं की खरीद और भंडारों के विभिन्न अनुभागों में, यानी अनुभागों का मतलब विभिन्न सेक्शंस में बिक्री के सर्वेक्षण के लिए विभागीय प्रमुखों को उत्तरदायित्व और प्राधिकार सौंप देते हैं। यानी कि दुकान एक ही है, जैसे कि आपने देखा होगा छोटा सा कोई मार्ट टाइप है, तो मार्ट क्या है, एक मार्ट अपने आप में एक विभागीय भंडार है। जैसे कि शॉपिंग मार्ट आपने सुने होंगे, शॉपिंग मार्ट में ग्रोसरी मार्ट वगैरह होते हैं, तो वहाँ पर आपकी ग्रोसरी के सारे सामान, चाहे आपके किचन का सामान हो, आपके जो भी जो भी मतलब खान पान से रिलेटेड सामान हो, आपके जो कॉस्मेटिक के सामान हो, सब कुछ मिलता है। तो वो क्या विभागीय भंडार का उदाहरण है। श्रृंखला भंडार का मतलब क्या होता है, चेन स्टोर। देखिए चेन स्टोर में एक ही कंपनी का होता है, चेन स्टोर में क्या है, एक ही कंपनी के एक ही तरह के उत्पाद आपको देखने को मिलते हैं। तो श्रृंखला भंडार अत्यधिक मितव्ययिता से व्यापारिक माल खरीद पाते हैं, यहाँ तक कि अपने विनिर्देश पर सीधे वस्तुओं का विनिर्माण करा लेते हैं। जैसे आपने देखा होगा रिलायंस के स्टोर हैं, ठीक है, तो रिलायंस के कुछ स्टोर हैं, तो वो चेन स्टोर का उदाहरण है। चेन स्टोर में क्या है, एक ही प्रकार का सामान आपको एक कंपनी का एक ही प्रकार का जो सामान है वो देखने को मिलता है। यहाँ पर अलग अलग अनुभाग देखने को नहीं मिलते हैं। जैसे मान लीजिए कोई कंपनी एफएमसीजी की कंपनी है, तो उस कंपनी के आपको एफएमसीजी के जितने भी उत्पाद हैं तो वो सब देखने को मिलेंगे। सेकंड है यहाँ पर परिवहन यानी ट्रांसपोर्ट। देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं, आज के वर्तमान जीवन में गत्यात्मकता बहुत ज़्यादा जरूरी है और पूरी दुनिया जो है गत्यात्मक है। परिवहन जो है पूरी दुनिया को एक दूसरे से एक जगह से दूसरे स्थान पर पहुंचने में मदद कर रहा है। तो परिवहन एक ऐसी सेवा अथवा सुविधा है जिसमें व्यक्तियों, विनिर्मित माल और संपत्ति को भौतिक रूप से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है। इस जटिल व्यवस्था की प्रत्येक व्यवस्था में परिवहन द्वारा पदार्थ का मूल्य अत्यधिक बढ़ जाता है। देखिए जितना ज़्यादा परिवहन किसी वस्तु का होगा उतना ज़्यादा उसकी कॉस्ट बढ़ती जाएगी। जैसे मान लीजिए एक वस्तु ए स्थान से उठाई गई, ठीक है, बी स्थान पर पहुंचाई गई और बी से फिर उठा के सी सी तक पहुंचाई गई, तो परिवहन की हर जगह की स्टेज में यहाँ पर आप देखेंगे जो मूल्यवर्धन है, मूल्य बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि परिवहन की लागत भी इसमें जुड़ती जाएगी। परिवहन दूरी को किलोमीटर दूरी या फिर मार्ग लंबाई की वास्तविक दूरी, समय दूरी या फिर लागत दूरी के संदर्भ में इसको मापा जा सकता है। जैसे ही परिवहन व्यवस्थाएं विकसित होती हैं, विभिन्न स्थान आपस में जुड़कर जाल तंत्र की रचना करते हैं। देखिए जब परिवहन व्यवस्थाएं बहुत ज़्यादा विकसित या उन्नत अवस्था में आ जाती हैं, पूरा पूरा का पूरा संपूर्ण क्षेत्र जो होता है वो परिवहन तंत्र से जुड़ जाता है, तो यहाँ पर एक जाल तंत्र की रचना होती है। दो अथवा अधिक मार्गों का संधि स्थल, जिसमें कि एक उद्गम बिंदु और दूसरा गंतव्य बिंदु अथवा मार्ग के सहारे कोई बड़ा कस्बा, ये नोड होता है। जैसे मान लीजिए एक गंतव्य स्थान है, एक जो आपका अन्य जो एक मतलब उद्गम स्थान है, गंतव्य स्थान है, तो इनके बीच में कोई प्रमुख कस्बा जो है, ये ऐसे पड़ रहा है, कोई प्रमुख कस्बा है तो ये नोड बिंदु बोला जाएगा। प्रत्येक सड़क जो दो नोडों को जोड़ती है ये योजक कहलाती है। देखिए एक विकसित परिवहन तंत्र में एक से ज्यादा या कई योजक आपको देखने को मिल सकते हैं। परिवहन की मांग जो है जनसंख्या के आकार से काफी ज्यादा प्रभावित होती है। जनसंख्या का आकार जितना ज्यादा बड़ा होगा, परिवहन की मांग भी उतनी ज्यादा अधिक होगी। परिवहन के साधन तंत्रों में रेल जाल तंत्र आ जाता है, सड़क जाल तंत्र है, जल और वायु तंत्र इसमें शामिल हैं।
तीसरा है संचार यानी कम्युनिकेशन। देखिए, संचार सेवाओं में शब्दों और संदेशों, तथ्यों और विचारों का प्रेषण सम्मिलित है। यानी कहने का मतलब यह है कि इसमें शब्दों को, संदेशों को, कोई फैक्ट या विचार को भेजा जाता है। लेखन के आविष्कार ने संदेशों को संरक्षित किया और संचार को परिवहन के साधनों पर निर्भर करने में सहायता की। पहले के समय में जब लेखन का आविष्कार नहीं हुआ था, तब संचार जो है मौखिक माध्यम से या फिर संकेती माध्यम से होता था और उस समय कोई संदेश अगर पहुंचाना होता था तो मौखिक रूप से संदेश पहुंचाया जाता था। लेकिन जब लेखन का आविष्कार हो गया है तो संदेशों को फिर संरक्षित किया जाने लगा है और जब संदेश संरक्षित होने लगे हैं तो फिर परिवहन के माध्यम से इन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाया जाने लगा है। जैसे आपने मूवी वगैरह में देखा होगा कि जो पहले के समय में राजा वगैरह होते थे, उनके जो भी शासकीय आदेश होते थे तो शासकीय आदेश किसी व्यक्ति के माध्यम से भिजवाए जाते थे। तो वो व्यक्ति या तो घोड़ा वगैरह या फिर अन्य प्रकार की गाड़ी वगैरह या फिर नाव वगैरह से एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर जाता था। तो ऐसे करके आप यहाँ पर देखते हैं कि संचार जो होता है इस समय परिवहन के साधनों पर निर्भर हो गया था और इसी वजह से परिवहन के सभी रूपों को संचार पथ कहा जाता है। जहाँ परिवहन जाल तंत्र सक्षम होता है वहाँ संचार का फैलाव भी सरल होता है। लेकिन समय के साथ साथ क्या हुआ, समय के साथ साथ टेक्नोलॉजी का इनोवेशन हुआ और टेक्निकल इनोवेशन की वजह से जो संचार की परिवहन पर निर्भरता थी वो खत्म हो गई। जैसे कि इंटरनेट का रिवॉल्यूशन हुआ और अन्य प्रकार की अन्य प्रकार की जो तकनीकें आई उसकी वजह से जो है संचार परिवहन से मुक्त हो गया। तो मोबाइल दूरभाष और उपग्रहों जैसे कुछ विकासों ने संचार को परिवहन से मुक्त कर दिया है। दूरसंचार के बारे में आप जानते हैं कि दूरसंचार का जो प्रयोग है ये विद्युतीय प्रौद्योगिकी के विकास से जुड़ा हुआ है। वहीं रेडियो और दूरदर्शन की बात करें तो रेडियो और दूरदर्शन भी समाचारों, चित्रों, दूरभाष कालों का पूरे विश्व में विस्तृत श्रोताओं को प्रसारण करते हैं और इसलिए इन्हें जनसंचार माध्यम कहा जाता है। देखिए, किसी भी देश में रेडियो और दूरदर्शन की जो पकड़ होती है वो देश की अधिकांश जनसंख्या तक होती है और ये अधिकांश जनसंख्या को कवर करते हैं और अधिकांश जनसंख्या तक सूचनाओं को प्रसारित करते हैं। इसी वजह से इन्हें जनसंचार माध्यम कहा जाता है। उपग्रह संचार पृथ्वी और अंतरिक्ष से सूचना का प्रसारण करता है। इंटरनेट ने वैश्विक संचार तंत्र में वास्तव में क्रांति ला दी है। वर्तमान समय की सबसे बड़ा जो सूचना प्रौद्योगिकी में जो क्रांति आई है वो इंटरनेट के आने से आई है, क्योंकि इंटरनेट के माध्यम से हम दूरदर्शन को भी देख पा रहे हैं, कॉलिंग भी कर पा रहे हैं, वीडियो कॉलिंग भी कर पा रहे हैं, संदेश भी भेज पा रहे हैं। तो इंटरनेट के आने से एक बहुत बड़ी क्रांति आई है। चौथे नंबर पर है आपकी सेवाएँ। देखिए, सेवाओं के बारे में हम लोगों ने स्टार्टिंग में बताया था कि हम लोग अपने आम जीवन में विभिन्न प्रकार की सेवाएँ लेते हैं। सेवाएँ जो हैं विभिन्न स्तरों पर पाई जाती हैं। कुछ सेवाएँ जो हैं उद्योगों को चलाती हैं, कुछ लोगों को चलाती हैं और कुछ सेवाएँ ऐसी हैं जो उद्योगों और लोगों दोनों को चलाती हैं, जैसे कि परिवहन तंत्र। तो परिवहन तंत्र का इस्तेमाल जो है उद्योग भी कर रहे हैं और लोग भी कर रहे हैं, ये दोनों को ही चला रही है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मानव जीवन गत्यात्मक है, गत्यात्मकता होने की वजह से सभी लोग जो है परिवहन का उपयोग करते हैं।
कुछ लोग जो है सेवाओं में शारीरिक श्रम करते हैं, जैसे कि माली, धोबी, नाई, बढ़ई, ये कुछ लोग हैं जो कि सेवाओं में शारीरिक श्रम करते हैं। जबकि कुछ जो सेवक हैं या सेवा करने वाले हैं वो मानसिक श्रम करते हैं, जैसे कि अध्यापक है, वकील है, चिकित्सक है, संगीतकार है, ये सब क्या करते हैं, ये मानसिक श्रम करते हैं। पहले के समय में क्या था, पहले के समय में सेवाएं जो थी नियमित नहीं थी, क्योंकि सेवाओं के बदले में उस समय कोई भुगतान वगैरह की प्रणाली नहीं थी। उस समय जो है आप देखेंगे बेगार प्रथा भी थी, तो बेगार वगैरह के चलते कोई सेवाओं का कोई बहुत ज़्यादा आर्थिक मूल्य नहीं था, आर्थिक महत्व नहीं था। लेकिन समय के साथ साथ जैसे जैसे परिवर्तन आया, समाज में परिवर्तन आया है, समाज में समाज की जरूरतों को समझा जाने लगा है, तब से पेशेवरों की डिमांड होने लगी है। तो अब अनेक सेवाएं जो हैं नियमित हो गई हैं। महामार्गों और सेतुओं का निर्माण और अनुरक्षण, अग्निशमन विभागों का अनुरक्षण और शिक्षा की पूर्ति, जिनका पर्यवेक्षण अथवा निष्पादन प्राय सरकारों या फिर कंपनियों के द्वारा किया जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, किसी भी ग्रोइंग इकोनॉमी में ये सब क्या है, आधारभूत ढांचा माना जाता है। आधारभूत ढांचा के लिए ये सब सर्विसेज जरूरी हैं। एक तो वहाँ के जो रोड वगैरह हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में ये सब अच्छी तरह से बने रहें, इनका रक्षण हो, निर्माण हो, नए हाईवे वगैरह, नए रोड वगैरह बने। इसके अलावा लोगों की हिफाजत के लिए जो फायर डिपार्टमेंट है, फायर वर्क डिपार्टमेंट है, वो भी सचेत रहे। तो यहाँ पर वही चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की गई हैं कि इन सब की जिम्मेदारी किसकी है, सरकार की है और कंपनियों की है। सरकार और कंपनियां जो है इसको भली भांति तरीके से इस इन कार्य को निष्पादन कर रही हैं। राज्य और संघ विधान ने परिवहन, दूरसंचार, ऊर्जा और जलापूर्ति जैसी सेवाओं के विपणन के पर्यवेक्षण और नियंत्रण के लिए निगमों की स्थापना की है। देखिए, किसी भी राज्य में या किसी भी संघ शासित प्रदेश में विभिन्न प्रकार के गतिविधियां होती हैं, विभिन्न प्रकार की आधारभूत गतिविधियां होती हैं, जैसे कि परिवहन के कार्य हैं, दूरसंचार है, ऊर्जा संबंधी कार्य हैं, जलापूर्ति है। तो इसके लिए सरकारें क्या करती हैं, सरकारें या तो डिपार्टमेंट बनाती हैं या फिर निगम स्थापित करती हैं। जैसे नगरों की बात करें तो नगरों में भी आप देखेंगे कि नगरों में साफ सफाई की जरूरत पड़ती है, पेयजल की व्यवस्था करनी पड़ती है, सड़कों का निर्माण, नालियों का निर्माण, ये सब करना पड़ता है। तो इस वजह से आप देखेंगे न कहीं कहीं भी नगर निगम बनाए गए, नगर परिषद या फिर नगर पालिका की स्थापना की गई है, वो इसी उद्देश्य के लिए की गई है। स्वास्थ्य की देखभाल, अभियांत्रिकी, विधि और प्रबंधन व्यावसायिक सेवाएं हैं। मनोरंजनात्मक और प्रमोद सेवाओं की स्थिति बाजार पर निर्भर करती है। देखिए, प्रमोद का मतलब होता है कि जिससे हमें आनंद की अनुभूति हो, तो इस प्रकार की सेवाओं की जो स्थिति है ये बाजार पर निर्भर करती है। मल्टीप्लेक्स और रेस्टोरेंट की जो स्थिति है ये केंद्रीय व्यापार क्षेत्र के अंदर अथवा निकट हो सकती है। जो मल्टीप्लेक्स हैं या रेस्टोरेंट है, क्योंकि इनकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा पड़ती है, लोग इनमें सबसे ज़्यादा जाते हैं, तो इस वजह से ये केंद्रीय व्यापार क्षेत्र में बनाए जाते हैं। जबकि आप जो जो है गोल्फ कोर्स वगैरह देखते हैं या फिर प्लेइंग ग्राउंड वगैरह देखते हैं, तो इसका लोगों के अंदर ज़्यादा महत्व नहीं होता है, व्यापारिक महत्व नहीं है, तो लोग इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट भी नहीं लेते हैं और इस वजह से इसे जो है केंद्रीय व्यापार क्षेत्र से दूर बनाया जाता है, क्योंकि अगर केंद्रीय व्यापार क्षेत्र में बनाएंगे तो उसको बनाने की लागत ज़्यादा आएगी, इसलिए यहाँ से ये थोड़ा सा दूर बनाया जाता है।
कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि अपनी सेवाएं देते हैं और सेवाओं के बदले में उन्हें बहुत कम भुगतान मिलता है, बहुत कम वो धन प्राप्त करते हैं। इसके अलावा उनकी जो, उनका जो नौकरी है या उनका जो पैसा है वो भी सिक्योर नहीं है, वो भी असंगठित है। तो मोची, गृहपाल, यानी घर का मतलब जो घर की होम, होम टेकर जिसको बोलते हैं, होम केयर टेकर बोलते हैं, गृहपाल, खानसामा यानी कि जो रसोईया है और माली जैसी घरेलू सेवाओं के लिए नियुक्त किए जाते हैं और इन्हें कम भुगतान किया जाता है। कर्मियों का ये वर्ग जो है असंगठित है। असंगठित का मतलब ये है कि इनकी नियोक्ता जो है वो इन्हें कभी भी हटा सकते हैं। ना तो इनके लिए भविष्य के लिए इनके लिए कोई प्लानिंग है, भविष्य के लिए ना तो इनके लिए कोई सेविंग है, ना ही उनकी कोई इनकम, सोर्स ऑफ इनकम जो है वो एक्यूरेट है, फिक्स है, ऐसा कुछ भी नहीं है। यानी इनकी सोर्स ऑफ इनकम बहुत कम होती है। इसके अलावा जो भी नियोक्ता होते हैं वो इन्हें हटा भी सकते हैं, तो इनकी जॉब की कोई गारंटी नहीं है। तो ये असंगठित वर्ग है। ऐसा ही एक उदाहरण जो है मुंबई का डिब्बा वाला सेवा वाला है। तो डब्बा वाला सेवा में जितने भी व्यक्ति काम कर रहे हैं वो भी सब असंगठित वर्ग के ही हैं। तृतीयक क्रियाकलापों में संलग्न लोग। देखिए, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में बताया था, किसी भी अर्थव्यवस्था में जब अर्थव्यवस्था जो है विकसित अवस्था में होती है वहां पर सेवा क्षेत्र में काम करने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा होती है, जबकि जो अल्प विकसित अर्थव्यवस्थाएं हैं वहां पर प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्रों में लोग ज़्यादा काम करते हैं। तो अधिक विकसित देशों में कर्मियों का जो अधिकतर प्रतिशत है वो इन सेवाओं में लगा है, जबकि अल्प विकसित देशों में दस फीसद से भी कम लोग जो है इस सेवा क्षेत्र में लगे हैं। यूएसए की बात करें तो यूएसए में जो है पचहत्तर फीसद से अधिक कर्मी जो है सेवा क्षेत्र में संलग्न हैं। लगातार सेवा क्षेत्र की जो रोजगार की प्रवृत्ति है बढ़ रही है, जबकि प्राथमिक और द्वितीय क्रियाकलापों में जो स्थिति जो है वो अपरिवर्तित है, अपरिवर्तित है और घट भी रही है। क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं लगातार लोग शिक्षा वगैरह ग्रहण कर रहे हैं, तो शिक्षा ग्रहण करने के बाद, अच्छी खासी एजुकेशन लेने के बाद सबके मन में यही है कि हमें ऑफिशियल काम मिले, हमें ऐसा काम मिले जिसमें मानसिक मेहनत तो हो लेकिन शारीरिक मेहनत ज़्यादा ना करनी पड़े। तो इस वजह से आप लोग देख रहे हैं कि जो सेवा सेक्टर है उसकी तरफ रोजगार की प्रवृत्ति लगातार बढ़ती जा रही है। अब है इसमें पर्यटन। देखिए, पर्यटन एक यात्रा है जो व्यापार की बजाय प्रमोद के उद्देश्यों से की जाती है, यानी कि मोस्ट ऑफ टाइम जो पर्यटन होता है, टूरिज्म जो होता है, वो आनंद के उद्देश्य से होता है। वैसे तो पर्यटन व्यापार के लिए भी होता है, शिक्षा के लिए भी होता है, मेडिकल के लिए भी होता है, लेकिन पर्यटन का जो सबसे बड़ा पर्पज है, अगर दुनिया भर में देखा जाए तो सबसे बड़ा पर्पज है वो है आनंद की अनुभूति, प्रमोद की अनुभूति। कुल पंजीकृत रोजगारों तथा कुल राजस्व की दृष्टि से यह विश्व का अकेला सबसे बड़ा तृतीय क्रियाकलाप बन गया है, यानी कि जीडीपी में इसका योगदान लगभग चालीस फीसद है और विश्व में लगभग पच्चीस करोड़ लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, यहाँ पे बताया गया है। पर्यटन जो है अवसंरचना उद्योगों, फुटकर व्यापार और शिल्प उद्योगों, खास करके स्मारिका, इन सबको पोषित करता है। देखिए, किसी स्थान का जब पर्यटन महत्व बढ़ जाता है तो सरकार वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी ध्यान देती है। जब लोग वहाँ पर घूमने जाएंगे तो वहाँ पर रुकेंगे भी, तो वहाँ पे होटल, रेस्टोरेंट या फिर अन्य प्रकार के और जो इंतजाम है वो किए जाते हैं।
इसके अलावा वहाँ के जो स्थानीय विक्रेता होते हैं, फुटकर विक्रेता होते हैं, चूँकि लोग वहाँ पे घूमने आते हैं तो उनका सामान भी परचेज खरीदते हैं, तो ऐसे करके फुटकर व्यापार को भी बढ़ावा मिलता है। कुछ कुछ ऐसे विशिष्ट स्थान हैं जो अपनी कुछ ना कुछ यूनिक आइडेंटिटी लिए हुए हैं, जैसे बनारस की आइडेंटिटी जो है बनारसी साड़ियों से है, है ना। हर जगह का अपना यूनिक महत्व, कुछ ना कुछ ऐसा प्रोडक्ट उस स्थान के साथ जुड़ा हुआ है, तो लोग जब वहाँ पर जाते हैं तो वहाँ के कुछ कुछ शिल्प वस्तुओं को अपने साथ लेकर आते हैं, तो ऐसे शिल्प उद्योग को भी इससे बढ़ावा मिलता है। पर्यटन जो है कुछ प्रदेशों में पर्यटन जो है ऋतुनिष्ठ होता है। ऋतुनिष्ठ का मतलब कुछ विशेष ऋतुओं में ही हम पर्यटन के लिए वहाँ पे जा सकते हैं, क्योंकि अवकाश की अवधि अनुकूल मौसमी दशाओं पर निर्भर करती है। किंतु कई प्रदेश वर्ष पर्यंत पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। कुछ प्रदेश ऐसे भी होते हैं जहां पर पूरे साल पर्यटन चलता है। पर्यटन को प्रभावित करने वाले कारक, यहाँ पर पर्यटन को प्रभावित करने वाले केवल दो कारक हैं, एक तो मांग है और दूसरा है परिवहन। मांग का संबंध लोगों के जीवन स्तर से है। अगर लोगों के जीवन स्तर में सुधार होगा, उनके पास फुर्सत के पल होंगे, उनके पास एक्स्ट्रा पैसा होगा, तो अधिक से अधिक लोग विश्राम के लिए अवकाश पर जाते हैं। सबसे बड़ी बात यह है, अगर आप फुर्सत में हैं, आपके पास एक्स्ट्रा पैसा है और आपको कोई टेंशन नहीं है, तो आप पर्यटन करेंगे, आप घूमने घूमने जाएंगे। और आपके पास, जैसे आप लोग अभी तैयारी कर रहे हैं, है ना, आपको जॉब की टेंशन है, परिवार का प्रेशर भी है, समाज का प्रेशर भी है, तो आपसे कहा जाए कि घूमने फिरने चलना है, पूरे इंडिया को एक्सप्लोर करना है, तो आप वही सोचेंगे, पहला अपना पहले अपने जॉब लेनी है, उसके बाद सब सोचेंगे। तो जब तक आदमी की जेब में पैसा नहीं होता है, फुर्सत के पल नहीं होते हैं, वो पर्यटन के बारे में नहीं सोचता है। तो मांग ऐसे जनरेट होती है। फिर परिवहन है। देखिए, किसी स्थान पर अगर परिवहन की व्यवस्था बेटर है, यानी वहाँ पर आने जाने का इंतजाम बेटर है, तो लोग बड़ी संख्या में वहाँ पे पहुँचते हैं। बेहतर सड़क प्रणालियों में कार के द्वारा यात्रा सुगम होती है और हाल के वर्षों में वायु परिवहन का जो विस्तार है ये अधिक महत्वपूर्ण रहा है। पर्यटन आकर्षण, पर्यटन का आकर्षण कौन कौन से कारक हैं, उन कारकों पर यह चर्चा की गई है। तो पहला कारक है जलवायु। देखिए, ठंडे इलाकों में रहने वाले जो लोग हैं, खास करके ध्रुवी जो ध्रुवों या फिर जो उच्च अक्षांशों में रहने वाले लोग हैं, क्योंकि उच्च अक्षांशों में लगातार बर्फ पड़ती है, अधिकांश समय वहाँ के इलाके जमे रहते हैं, धूप बहुत कम निकलती है, तो वहाँ के लोगों के मन में एक चीज़ होती है कि हम ऐसे स्थान पर जाएं जहाँ पर हमें धूप का आनंद मिले, कुछ समय धूप में बिताएं। ऐसे ही जो गर्म स्थानों के लोग हैं उनके मन में ये लालसा होती है कि कुछ पल के लिए पहाड़ों पर या ठंडे स्थानों पर बिताएं। जैसे मध्य भारत के लोगों की बात करें, साउथ इंडिया के लोगों की बात करें, तो आप लोग देखेंगे अधिकांश लोगों का ये ड्रीम है कि एक बार वो जम्मू कश्मीर घूम के आए या शिमला घूम कर आए, है ना। तो यहाँ पर वैसे ही ठंडे प्रदेशों में रहने वाले जो लोग हैं उनका भी यही ड्रीम होता है। तो ठंडे प्रदेशों के अधिकांश लोग पुलिन विश्राम के लिए उष्ण और धूपदार मौसम की अपेक्षा करते हैं, जैसे कि भूमध्यसागरीय तट के चारों ओर कोस्ट स्थान और भारत का जो पश्चिमी तट है, खास करके गोवा रीजन, यहाँ पर फॉरेनर्स आते हैं और फॉरेनर्स इसी उद्देश्य के लिए आते हैं कि यहाँ पर एकदम गर्म और धूपदार मौसम मिलेगा, उसका ये आनंद लेंगे।
शीतकालीन अवकाश का आनंद लेने वाले लोगों की विशिष्ट जलवायु जरूरतें होती हैं, जैसे या तो अपनी गृह क्षेत्रों की तुलना में ऊंचे तापमान अथवा स्कीइंग के लिए अनुकूल हिमावरण। यानी कहने का मतलब यह है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं शीतकाल में जो या तो ये देखते हैं कि हमें गर्म स्थानों पर जाना है, या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शीतकाल का आनंद लेते हैं तो वो सोचते हैं कि हम बर्फ में ही आनंद लेंगे, बर्फ में स्कीइंग वगैरह करेंगे, है ना। दूसरा कारक है भूदृश्य। भूदृश्य में आपके नेचर के जो भी भूदृश्य हैं वो सब आ जाते हैं, जैसे कि पर्वत, झीलें, दर्शनीय समुद्री तट या फिर मनुष्य के द्वारा पूर्ण रूप से अपरिवर्तित अपरिवर्तित जो भूदृश्य हैं वो सब शामिल हैं। तो नेचर लोगों को आकर्षित करती है, लोग नेचर से जुड़ना चाहते हैं, लोग जो है नेचर से खुद को शांत करना चाहते हैं, वो नेचर को देख के फील करना चाहते हैं कि कितनी भी आर्थिक प्रगति हो जाए, कितनी भी टेक्निकल प्रगति हो जाए, लेकिन नेचर के बीच में जब आप जाओगे तो आपको सुकून मिलेगा। तो लोग जो है भूदृश्य को देखना पसंद करते हैं। कई लोग आकर्षित करने वाले पर्यावरण में अवकाश बिताना पसंद करते हैं, तो जिसका प्राय अर्थ होता है कि पर्वत, झीलें, दर्शनीय समुद्री तट और मनुष्य के द्वारा पूर्ण रूप से अपरिवर्तित भूदृश्य, ये सब लोग देखना पसंद करते हैं। इसके अलावा इतिहास और कला, लोगों की इतिहास में और कला में भी रुचि होती है। लोग जो हैं प्राचीन और सुंदर नगरों को, पुरातत्व के स्थानों को देखने जाते हैं और किलों, महलों और गिरजाघरों को देखने देखने जाते हैं और वहाँ का आनंद उठाते हैं। इसके अलावा संस्कृति और अर्थव्यवस्था, यानी कि किसी किसी स्थान का कल्चर भी लोगों को लुभाता है। जैसे भारत की बात करें तो भारत के संदर्भ में एक तो यहाँ का डाइवर्सिफाइड कल्चर है, यहाँ पर हर स्टेट में आप अलग कल्चर देखते हैं, लोगों का अलग पहनावा है, खान पान अलग है। इसके अलावा इंडिया जो है बजट फ्रेंडली भी है। बजट फ्रेंडली का मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। अगर भारत का व्यक्ति यूएसए में जाता है, घूमने जाता है, यूरोप में घूमने जाता है, तो उसका बड़े आराम से डेढ़ दो लाख रुपए खर्चा हो जाता है, उससे ज़्यादा ही खर्चा हो जाता है। जबकि उतने से कम पैसों में अगर कोई फॉरनर्स भारत में आता है तो बड़े आराम से पूरा भारत घूम लेता है। तो ये भी एक फ़र्क पड़ता है। मानव जातीय और स्थानीय रीतियों को पसंद करने वालों को पर्यटन लुभाता है। सस्ते पर्यटन प्रदेश जो हैं ये अत्यंत लोकप्रिय हो जाते हैं। जैसे भारत में अगर देखा जाए तो घरों में रुकना यानी होम स्टे ये एक लाभदायक व्यापार बनकर उभरा है। खास करके गोवा रीजन में, तो गोवा में हेरिटेज होम्स चलते हैं, नेपाल में भी हेरिटेज होम्स का चलन है, कर्नाटक में मेडिकेयर और कुर्ग वो इसी तरह की फैसिलिटी है। इसके अलावा चिकित्सा पर्यटन, देखिए जो विकसित देश हैं, भारत जैसे जो विकसित देश हैं, यहाँ पर जैसा कि हमने बताया कि भारत एक बजट फ्रेंडली देश है, फॉरनर्स के लिए बजट फ्रेंडली देश है। अगर फॉरनर अपने ही देश में इलाज कराएं, जैसे यूरोप में, अमेरिका में इलाज कराएं, तो वहाँ पे इलाज बहुत महंगा है। अच्छा तो है लेकिन वहाँ पे बहुत महंगा है। भारत में वही इलाज सस्ता होता है। तो इस वजह से कई ऐसे देश के लोग हैं जो कि भारत में सस्ता इलाज कराने के चक्कर में आते हैं, क्योंकि हमारे फैसिलिटी बढ़िया है, डॉक्टर वही हैं जो यूएसए में डॉक्टर हैं वही डॉक्टर हमारे यहाँ हैं, यूएसए में बस ये फीस ज़्यादा है, हमारे यहाँ फीस कम है, तो इस वजह से भी लोग इलाज कराने हमारे यहाँ आते हैं।
तो यहाँ पर बताया गया है कि जब चिकित्सा उपचार को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन गतिविधि से संबद्ध कर दिया जाता है तो इसे सामान्यतः चिकित्सा पर्यटन कहा जाता है। यहाँ पर एक आंकड़ा दिया गया है कि 2005 ईस्वी में यूएसए से उपचार के लिए पचपन हजार रोगी भारत आए हैं। और आने का रीजन क्या है? क्योंकि यूएसए में इलाज बहुत महंगा है, कॉस्टली है, जबकि यहाँ पर सस्ता है। और देखा जाए तो आप लोग देखेंगे यूएसए में जो डॉक्टरी का प्रोफेशन है वहाँ पर भी कई सारे भारतीय कार्य कर रहे हैं, वहाँ पर भी भारतीयों का अच्छा खासा प्रतिशत है। तो भारतीय व्यक्ति वहाँ भी है, भारतीय व्यक्ति यहाँ भी है, तो हमारे यहाँ सस्ते में काम हो रहा है, तो इस वजह से लोग यूएसए से इंडिया आ रहे हैं। भारत जो है विश्व में चिकित्सा पर्यटन में अग्रणी देश बनकर उभरा है। भारत, थाईलैंड, सिंगापुर और मलेशिया जैसे विकासशील देशों को चिकित्सा पर्यटन से अनेक लाभ प्राप्त होते हैं। यानी ये कुछ देश हैं जो कि चिकित्सा पर्यटन से अच्छा खासा लाभ कमा रहे हैं। इसके बाद है चतुर्थ क्रियाकलाप। देखिए चतुर्थ क्रियाकलाप जो हैं ये अनुसंधान और विकास पर केंद्रित होते हैं, ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर केंद्रित होते हैं और विशिष्टीकृत ज्ञान प्रौद्योगिकी कुशलता और प्रशासकीय सामर्थ्य से संबद्ध सेवाओं के उन्नत नमूने के रूप में देखे जाते हैं। ठीक है, जो आपके चतुर्थ क्रियाकलाप हैं इसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट आ जाता है, विशिष्ट ज्ञान और प्रौद्योगिकी कौशल आ जाता है, प्रशासकीय सामर्थ्य आ जाती है, तो ये सब चीज़ें इसमें आ जाती हैं। जैसे एक बहुराष्ट्रीय कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या फिर चिकित्सकीय प्रतिलेखक, ये इसी कैटेगरी में आएंगे। चतुर्थ जो क्रियाकलाप है इनमें सूचना का संग्रहण, उत्पादन और प्रकीर्णन और सूचना का उत्पादन भी शामिल है। यानी इसमें सूचना का संग्रहण करते हैं, सूचना का उत्पादन करते हैं, ये सब चीज़ें इसमें गतिविधियां इसमें होती हैं। यहाँ पे बताया गया है कार्यालय भवनों, प्रारंभिक विद्यालयों, विश्वविद्यालय कक्षाओं, अस्पतालों, डॉक्टरों के कार्यालयों, रंगमंचों, लेखाकार और दलाली की फर्मों, दलाली की फर्मों का से आशय जो शेयर मार्केट में ब्रोकरेज फर्म होती हैं, तो इसमें काम करने वाले कर्मचारी जो हैं ये चतुर्थ वर्ग की सेवाओं से संबंध रखते हैं। यानी कहने का मतलब ये कि यूनिवर्सिटी में काम कोई कर रहा है, कोई प्रशासनिक कार्यालय में काम कर रहा है, है ना, कोई हॉस्पिटल में जो काम कर रहा है, डॉक्टर वगैरह है, वो सब चतुर्थ क्रियाकलाप के अंतर्गत ही आते हैं। देखिए यहाँ पर एक चीज आ जाती है, कॉन्सेप्ट आ जाता है बाह्य स्रोतन या फिर आउटसोर्सिंग। तृतीय क्रियाकलापों का ही एक उप प्रकार चतुर्थ और पंचम क्रियाकलाप, ये ध्यान रखना, कुछ अलग नहीं है, ये तृतीय से ही निकला हुआ है, बस थोड़ा सा इसको स्पेसिफाई कर दिया है, थोड़ा सा इसको विशिष्ट बना दिया है। तो कुछ तृतीय क्रियाओं की भांति जो चतुर्थ क्रियाकलाप है इनको भी बाह्य स्रोतन के माध्यम से किया जाता है, आउटसोर्सिंग के माध्यम से किया जाता है। आउटसोर्सिंग का मतलब क्या है? कहीं अन्यत्र किसी की हेल्प लेके हम अपना काम संपन्न करा रहे हैं, उसे आउटसोर्सिंग कहा जाता है। ये सेवाएं जो है संसाधनों से बंधी हुई, पर्यावरण से प्रभावित और अनिवार्य रूप से बाजार के द्वारा स्थानीयकृत नहीं है। कहने का मतलब ये है कि जो ये चतुर्थ कैटेगरी की सेवाएं हैं, ये जरूरी नहीं है इनके लिए एक स्पेशल बाजार में जाना हो, जरूरी नहीं है कि दिल्ली के चांदनी चौक मार्केट में जाए तभी हमें सेवाएं मिल पाएंगी, ऐसा जरूरी नहीं है। ये भी जरूरी नहीं है कि ये पर्यावरण को अफेक्ट कर रही हैं, क्योंकि लोग कहीं से भी अपनी सेवाएं इंटरनेट के जरिए, वीडियो कॉलिंग के जरिए दे रहे, दे रहे हैं, है ना। तो आज की डेट में जो तृतीय क्रियाकलाप है, चतुर्थ क्रियाकलाप है, वहाँ पर आउटसोर्सिंग का चलन है। आउटसोर्सिंग का मतलब हमने कोई ठेके ठेका पर कोई संस्था हायर कर ली और वो हमारा सारा काम निपटा रही है। जैसे आप में से कई बच्चे ये गुजारिश करते हैं कि Mayank सर आप अपना नंबर शेयर कर दीजिए, हमें आपसे बात करनी है। अब मैं क्या करूं, मैं सीधी बात ना करके किसी आउटसोर्सिंग फर्म, फर्म है उसको हायर कर लूँ और वहाँ से नंबर अपना पब्लिश करा दूँ। आपके जो भी डाउट हो, मेरे जो वहाँ पे मैंने एम्प्लॉय बिठाए हैं वो आपके डाउट क्लियर कर दें। तो ऐसे करके आप आप लोग भी फील करेंगे, आपकी समस्याओं का निराकरण भी हो जाएगा और मेरा भी ये होगा कि मैंने आपको आपकी जो भी क्वेरी थी उनको शांत कर दिया है, है ना। तो ये काम जो है आउटसोर्सिंग बोला जाता है, यानी मैं ये काम खुद ना करके किसी और के थ्रू मैं करवाऊं, इस काम को आउटसोर्सिंग या बाह्य स्रोतन बोलेंगे। अब है इसमें पंचम क्रियाकलाप। देखिए पंचम क्रियाकलाप में जो टॉप लेवल के लोग आ जाते हैं, यानी जो एग्जीक्यूटिव लेवल के लोग हैं या उससे भी ऊपर जो लोग हैं, है ना, कह सकते हैं डिसीजन मेकर जिसे हम कहते हैं, तो वो लोग इसमें आ जाते हैं। तो उच्चतम स्तर के निर्णय लेने और नीतियों का निर्माण करने वाले पंचम क्रियाकलापों को निभाते हैं। इन्हें प्राय स्वर्ण कॉलर कहा जाता है, स्वर्ण कॉलर वाले लोग इन्हें कहा जाता है। तो प्राय स्वर्ण कॉलर कहे जाने वाले ये व्यवसाय तृतीयक सेक्टर का एक और उप विभाग है जो वरिष्ठ व्यवसायिक कार्यकारियों, सरकारी अधिकारियों, अनुसंधान वैज्ञानिकों, वित्तीय और विधि परामर्शदाताओं इत्यादि की विशेष और उच्च वेतन वाली कुशलताओं का प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी यहाँ पर जो टॉप लेवल एग्जीक्यूटिव्स हैं किसी भी फर्म के, वो इसमें आ जाते हैं। ऐसे समझ लीजिए जो टॉप लेवल एग्जीक्यूटिव हैं, जो उस कंपनी के बारे में नीतियों का निर्धारण करते हैं, नीतियां बनाते हैं, वो सब व्यक्ति पंचम क्रियाकलाप में आ जाते हैं। अब देखिए इसमें भी आप लोग देखेंगे यहाँ पर भी आउटसोर्सिंग का काम हो रहा है। पंचक सेवाओं की नवीन प्रवृत्तियों में ज्ञान प्रक्रमण बाह्य स्रोतन, ये नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग और होम सोरिंग है जो बाह्य स्रोतन का विकल्प है। देखिए नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग क्या है, इसमें ज्ञान से संबंधित जो भी आपकी क्वेरी होती है, आपको पर्टिकुलर नंबर या पर्टिकुलर वेबसाइट दी होती है, उस पर आप क्वेरी करके उस चीज़ को जान सकते हैं। होम सोरिंग का मतलब है जो आप घर से काम, वर्क फ्रॉम होम वाले कल्चर है ना, वो होम सोरिंग के अंतर्गत आता है। यानी आप अपने घर से ही सब कुछ मैनेज कर रहे हैं, अपने घर से ही आप सारी चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं। कोई आपसे विधिक सहायता, कोई आपसे परामर्श मांग रहा है, आप घर बैठे बैठे उस, उसको परामर्श दे रहे हैं, वो सहायता प्रदान कर रहे हैं, ये होम सोरिंग है। घर से काम करना भी एक होम सोरिंग है, है ना। ज्ञान प्रकरण बाह्य स्रोतन उद्योग व्यवसाय प्रक्रमण बाह्य स्रोतन से भिन्न है। देखिए यहाँ पर दो कॉन्सेप्ट हैं, यहाँ पर नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग की बात हो रही है, यहाँ पर ज्ञान की बात हो रही है, और दूसरा है उद्योग व्यवसाय प्रक्रमण जिसको बीपीओ बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्स कहा जाता है। बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्स का संबंध जो कंपनियों, जो आप देखते हैं ना कि जो कॉल सेंटर हैं, है ना, जैसे कॉल सेंटर किसी की भी कंपनी का आप ले लो, किसी बड़ी से बड़ी कंपनी का ले लो, उन सबके कॉल सेंटर होते हैं। प्रोडक्ट की रिपेयरिंग से लेकर कोई उसमें कमी आ जाती है, उसके लिए क्वेरी लगानी है, है ना, तो उन सब के लिए अलग से वहाँ पर एक बीपीओ संस्था हायर की जाती है, जहाँ पर आप क्वेरी करते हैं और आपकी क्वेरी के अकॉर्डिंग एक्शन लिया जाता है, क्वेरी के अकॉर्डिंग आपकी शिकायतें वहाँ पे दर्ज की जाती हैं, आपकी समस्याओं का निराकरण किया जाता है। तो ये जो है व्यवसाय प्रक्रमण बाह्य स्रोतन बोला जाता है। जबकि यहाँ पर जो बात हो रही है पंचक सेवाओं में, वो है ज्ञान प्रक्रमण बाह्य स्रोतन, यानी कि नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग की।
तो उससे ये भिन्न है क्योंकि इसमें उच्च कुशलकर्मी सम्मिलित होते हैं, जबकि बीपीओ में उच्च कुशलकर्मी नहीं होते। वहाँ पे केवल क्या है, ट्रेंड एम्प्लॉई हैं, उन्हें ट्रेनिंग दे दी हमने और वो उसी गिनी चुनी भाषा में बात कर रहे हैं। जैसे आप कभी किसी कॉल सेंटर पे बात करें तो कॉल सेंटर के जो एम्प्लॉई होते हैं उनकी भाषा नपी तुली होती है, उन्हें वही वर्ड पता होते हैं जो आप पूछेंगे, उससे ज़्यादा वो कुछ नहीं बता सकते। आप उस, उनसे कोई पर्सनल सवाल नहीं कर सकते, पर्सनल सवाल करते भी हो तो उसका कोई जवाब नहीं देते हैं। जबकि नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग में ऐसा नहीं है, क्योंकि ये पूरा ज्ञान से ही संबंधित है। ज्ञान प्रकरण बाह्य स्रोतन के उदाहरणों में अनुसंधान और विकास क्रियाएं, ई लर्निंग, व्यवसाय अनुसंधान, बौद्धिक संपदा अनुसंधान, कानूनी व्यवसाय और बैंकिंग सेक्टर इसी के अंतर्गत आते हैं। अब यहाँ पर आउटसोर्सिंग के बारे में बात की गई है, तो आउटसोर्सिंग को यहाँ समझाया गया है कि बाह्य स्रोतन या फिर ठेका देना दक्षता को सुधारने और लागतों को घटाने के लिए किसी बाहरी उपकरण को काम सौंपना है। दक्षता को सुधारने का मतलब क्या है कि मान लीजिए कोई सरकारी संस्था है और जैसा कि आप लोग जानते हैं सरकारी संस्थाओं के एम्प्लॉय कैसे होते हैं, टाइम पर तो आते नहीं हैं, तो सरकार क्या करती है, अपना काम तीव्र गति से करवाने के लिए जो जो भी उसके जो उपभोक्ता हैं उनको सेटिस्फाई करने के लिए बाहर की संस्थाओं का सहारा लेती है। तो बाहर की संस्थाओं का इस तरह का सहारा लेना आउटसोर्सिंग कहलाता है। इससे क्या होता है, सरकार की लागत भी घट जाती है और लोग भी सेटिस्फाई होते हैं। जब बाह्य स्रोतन में कार्य समुद्र पार के स्थानों पर स्थानांतरित कर दिया जाता है तो इसको अपतरण यानी ऑफ शोरिंग कहा जाता है। जैसे यूएसए की कंपनी है, अब यूएसए की कंपनी का जो कॉल सेंटर है वो बेंगलुरु में या दिल्ली में हो, तो इसको बोलेंगे ऑफ शोरिंग। इसमें सूचना प्रौद्योगिकी, मानव संसाधन, ग्राहक सहायता और कॉल सेंटर सेवाएं और कई बार विनिर्माण और अभियांत्रिकी भी इसमें शामिल किए जाते हैं। बाह्य स्रोतन का ही परिणाम है कि बाह्य स्रोतन के परिणाम स्वरूप भारत, चीन या पूर्वी यूरोप, इजराइल, फिलीपींस और कोस्टारिका में बड़ी संख्या में कॉल सेंटर खुले हैं, क्योंकि यहाँ पर अंग्रेजी बोलने वाले युवक युवतियों की संख्या बहुत ज़्यादा है और यहाँ पर लागत भी कम आती है, लोग सस्ते दामों में काम करने को तैयार हैं। इसी वजह से बड़ी बड़ी कंपनियों ने, बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों ने अपने कॉल सेंटर या बीपीओ भारत या फिर इन जैसे देशों में स्थापित कराए हैं। बाह्य स्रोतन उन देशों में आ रहा है जहाँ पे सस्ता और कुशल श्रम उपलब्ध है। हमारे यहाँ सस्ता श्रम भी है और कुशल श्रम भी है, यानी यहाँ के लोग पढ़े लिखे भी हैं और फर्राटेदार अंग्रेजी भी बोलते हैं। ये उत्प्रवास वाले देश भी हैं। उत्प्रवास का मतलब यहाँ के लोग अपना मूल देश छोड़कर कहीं किसी अन्य देश में, किसी अन्य स्थान पर रोजगार की तलाश में भी जाते हैं, तो इस वजह से यहाँ के लोगों को बहुत ज़्यादा नीड भी है। बाह्य स्रोतन के काम के द्वारा काम उपलब्ध होने पर इन देशों से प्रवास कम हो सकता है। देखिए यहाँ पर अगर बीपीओ जैसी संस्थाएं, बीपीओ जैसी कंपनियां स्थापित कर दी हैं, लोगों को यहाँ पर रोजगार मिलने लगे, तो हमारे यहाँ से उत्प्रवास की जो समस्या कम हो जाएगी, प्रवास कम होगा। अब है यहाँ पर डिजिटल डिवाइड।
देखिए यहाँ पर इसका अर्थ अंकी विभाजक नहीं है, यहाँ पे हिंदी में इसको अंकी विभाजक रख दिया गया है, जबकि आपको किसे डिजिटल डिवाइड ही पढ़ना है। डिजिटल से मतलब ये है कि जो आपका आज का वर्तमान सूचना प्रौद्योगिकी तंत्र है, अगर आप उससे अवेयर नहीं है, उसकी नॉलेज आपको नहीं है, तो आप डिजिटल डिवाइड के शिकार हैं। इसका अर्थ अंकी विभाजक बिल्कुल नहीं है। जैसे कंप्यूटर का अर्थ संगणक नहीं होता है, अगर उसका एग्जैक्ट अर्थ निकाला जाए तो कंप्यूटर संगणक नहीं है, कंप्यूटर संगणक के अलावा भी बहुत सारे काम कर रहा है, लेकिन फिर भी हमने हिंदी में उसको संगणक बना दिया, संगणक नहीं है वो। तो यहाँ पर डिजिटल डिवाइड का अर्थ अंकी विभाजक नहीं है, कोई अंकों का विभाजन नहीं हो रहा है यहाँ पर। डिजिटल का मतलब जो डिजिटल सूचना प्रौद्योगिकी है उससे कौन कौन से लोग अछूते हैं, उनके ऊपर ये बात कही गई है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सूचना और जो संचार प्रौद्योगिकी है ये हर किसी तक नहीं पहुंची है, खास करके हर तबके तक नहीं पहुंची है। आज भी आप देखते होंगे जो कम पढ़े लिखे लोग हैं या फिर जिनकी एज ज़्यादा है वो आपकी वर्तमान प्रौद्योगिकी से अवगत नहीं है। ऐसे में वो लोग अपने आप को अलग थलग समझते हैं, वो लोग इस माहौल से जुड़ नहीं पाते हैं, तो वो लोग जो है डिजिटल डिवाइड के तहत आ जाते हैं, यानी कि वो इस तक अपना एक्सेस नहीं रखते हैं, डिजिटल डिवाइड के शिकार हैं। जैसे कि यहाँ पर दिखाया भी गया है, एक व्यक्ति जो है वाईफाई से कनेक्ट दिखाया गया और एक व्यक्ति जो है कनेक्ट ही नहीं है, तो ये लोग डिजिटल डिवाइड के अंतर्गत आ जाते हैं। तो सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर आधारित विकास से मिलने वाले अवसरों का वितरण जो है पूरे पृथ्वी पर असमान रूप से वितरित है। विकसित देश सामान्य रूप से इस दिशा में आगे बढ़ गए हैं, जबकि विकासशील देश पिछड़ गए हैं और इसको अंकी विभाजक कहा जाता है। विकासशील विकासशील देशों का पिछड़ने का मतलब यह है कि यहाँ पर अभी भी जो सभी नागरिक हैं वो इससे अवगत नहीं है। जैसे आप देखते होंगे जो यूपीआई सिस्टम है, यूपीआई युवा और जो पढ़े लिखे लोग हैं वो तो कर पा रहे हैं, यूपीआई का पेमेंट कर पा रहे हैं, लेकिन जो कम पढ़े लिखे लोग हैं या फिर ऐसे लोग हैं जिनको मोबाइल का या एंड्रॉयड फ़ोन का जानकारी नहीं, इंटरनेट की जानकारी नहीं है, अब उनके लिए यूपीआई बिल्कुल एक कह सकते हैं बिल्कुल अनजाना है, वो कुछ नहीं जानते यूपीआई के बारे में। तो वो लोग क्या है, डिजिटल डिवाइड पर हैं, यानी एक तरफ तो ऐसी जनसंख्या खड़ी है जो यूपीआई पेमेंट करना जानती है और एक तरफ वो है जो लगातार कुंठा के भाव से देख रहे हैं कि हमें ये आता ही नहीं है, पता नहीं अब क्या होगा, हम कैसे सर्वाइव कर पाएंगे, उनके अंदर ये भावना धाड़ कर धर चुकी है। तो ये जो समस्या है डिजिटल डिवाइड की समस्या है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।